नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पॉंच जागड़ा और आप देख रहे हैं इस माल हाउस प्लान आज हम बात करने वाले एक बेतरीन से प्लान के अगर आप भी एक सुन्दर सा घर डेजाइन करने की सोच रहे हैं जिसका फ्रेंट की बेस्ट देजाएन हो तो आप इस मॉडल को स्लीट कर सकते हैं आज का जो मॉडल होने वाला है कुछ हट के और डिफरेंट होने वाला है अगर आपके पास लगबग 30 फिट फ्रेंट की जगह है और लंबाई आपकी कुछ भी हो सकती है हाला कि जो मैंने मकान क्रेट किया है लगबग 30 फिट फिट में बट बॉंडरी वाल उसकी अलग से मनलग की 36 फिट फ्रेंट है तो आप इस फ्रेंट को डिजाइन गर के एक सुन्दर से घर को डिजाइन देशकते हैं तो इसी बाड़ को आज हम डिसकस करेंगे वीडियो को आप पुरा देखीगा और शाएशाद अगर आप इसका 2D प्लान डाउनलोड करना चाहेंगे दोस्तों तो आप हमारी वेबसाइट smallhouseplan.com से डाउनलोड भी कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा यदि आप हमारी पेड़ सर्विस का इस्तमाल करना चाहते हैं तो भी आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं नमबर हमारा आपको डिस्क्रेप्शन में मिलेगा जो की एक वाक्सव नमबर है जिस पर आप हमें कॉंटेक्ट करके अपनी रिक्वार्मेंट के अकॉर्डिंग घर बनवा सकते हैं बट वो हमारी पेड़ सर्विस है इसका विश्येज ध्यान रखें तो आज के मॉडलो को डिफाइन करने के लिए हम आपको लेचलेंगे कमपड़े स्कीम पर तो यह बेतरीन से लुक के साथ मैं इस मॉडलो को डिफाइन करूंगा आप लोगों की सामने मैं अगर बात करूं इसे जूम करने की तो आप देख चकते कतना सुन्दर मकान आपकी सामने बना हुए है मैं इस ट्री को और यह जो रोड है इसको हटाऊंगा जिससे प्रॉपर तरीक गर क्या आपको दिखा सकता हूं सारी चीजें तो यह देखी का फ्रेंट का जो ग्रिल कर डिजाइन है वह आप देखे कितना आप बेतरीन सा कलर कॉमिनिक्शन और यह डिजाइन और यह विंडो भी मैंने आप रटाइज की है जो कि एक गर को बेतरीन लुक देता है मैं बा यह मकान ऐसा दिखने वाला है आपका यह आपका पूरा ओवर ओल पूरे डे जाइन बनकर रेडी हुआ है बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की तो यह दुस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है आप इसको इग्नोर करें यह मैंने एक साथ क्रेट कर दी है जैसे आप में जाएंगे तो आपको एक बारंदा डाइप को देखने को मिलता है यह और इसके बाद यह आपको एक के बारंदे पर ही मैंने स्टेर से डी हैं जिससे आप टर्म होकर वापस आएंगे इसी से आप उपर जाएंगे घर के और इसी स्टेर के पास यह मैंने विंडो दिया है य आप इस space पे आ जाते जो कि open space है अब बात करते हैं इधर कि यह आपको एक master bedroom देखने को मिलता है इसका door मैं इधर से दिया एक window भी दिया है ventilation के लिए यह आपका बड़ा सा kitchen देखने को मिलता है इसके बद यह आपको एक bedroom और मिलता है इस bedroom में मैंने attached late and bad create किया है और यह एक common late बात मैंने और create किया है तो इस मकान में दो लेट बात है एक बड़ा सा kitchen दो bedroom open बारंदा stairs और आगे बेदरीन सा parking के लिए space आपको देखने को मिलेगा देख सकते हैं तो ग्राउन फोर एक बेदरीन दे लुक के शाद मैंने यहाँ पर create किया दिखे मैं maximum zoom करता हूं इससे आपको सारी चीज़ें बहुत यह realistic समझ में आए बहुत क्लियर गड़ आपको समझ में आए तो अगर आप इस प्लान को डाउनलोड करना चाहते हैं जैसा कि मैंने बताया आप आपन वेबसा आइज महाँ पर mention रहते हैं बात करते हैं इसके फास्ट फ्लूर की तो यह तो फास्ट फ्लूर दोस्तों आगया है चार फिट का boundary वाल आगे चार फिट पर मैंने दोस्तों ग्रिल बनाई है यह रेलिंग का डेजाइन आप देखीए का और यह दोस्तों जो इस्टेर्स थी इसको डखने के लिए गुम्टी हाला कि मैं यह दोर लगाना पूल गया हूँ सौरी और इसके बाद यह एक साथ मैंने क्रेट किया है और यह एक विंडो और इसके साथ यह color combination दिया है यह black color का आप डिजाइनिंग के परपस्ट चीज़े हैं लाश्ट वेस्ट पर आपको मै साथ यह आगे वाले को तो यह 30 वाई 30 में बेतनी सा मॉडल 900 स्कॉाइब फिड में बनकर रेडी होता है जो एक लक्जरी हाउज देखने में लगेगा अगर आप इसे बनवाएंगे फिर से मैं फिर से दोस्तो मैंने पेड और यहाँ पर रोड को अटैच कर दिया है तो यह ओवराल मॉडल आपको बनकर रेडी हो जाता है तो दोस्तो आपको यह मॉडल कैसा लगा है जरूर बताएं वीडियो क्लाइक से जरूर करते हैं कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्षिन म छिसके लिए हमेड़ा आप आप में इसक्टेक्ट कर सकते हैं हमारा फोलो कर आपप से मिलेंगे इसलिए ओर आपको देगर पर भी update में देता रहता हूं, तो अगर आप हमारी paid service कर इस्तमाल करना चाहते हैं, तो आप हमारे description में दिए गए what's or number पर contact करें, मैं आपसे chat करूँगा, इसके बाद बात करूँगा और आपकी requirement के according house create करूँगा, जो भी आपकी requirement होगी, हमारी website ispanosplan.com पर आप जरूर विजिट करें, इससे आपको आपर सारी details इस house की मिल सके, वीड़ो पशन्द आया हो तो please like करें, चैनल को subscribe नहीं कि आप जरूर कर लें, thanks for watching.